फ्रेंड्स, मेरा नाम है वैभव और आप लोग देख रहे हैं CAREER MITRA के यूट्यूब चैनल को। दोस्तों, ghatna chakra की ये जो पूर्वावलोकन की सीरीज़ है इसको हम लोग कवर अप कर रहे हैं। सामान्य भूगोल, इसके आज वाले वीडियो में हम लोग क्या कुछ देखने वाले हैं इसको समझिए और क्या अभी तक कवर अप हो चुका है उसको जानिए। देखिए, पहला चैप्टर जिसमें हम सामान्य परिचय की बात करते हैं कि हिंदुस्तान के क्षेत्रफल क्या है, अक्षांशीय विस्तार क्या है, भारत और जो कर्क रेखा है, मानक समय, दूरस्थ बिंदु, सीमावर्ती देश, ये ऑलरेडी फिनिश हो चुका है। Playlist में जाकर इसको ज़रूर आप देखें। आज का जो ये वीडियो रहेगा इसमें हम लोग भौतिक विभाजन से स्टार्ट करेंगे। वीडियो की लेंथ बहुत ज़्यादा नहीं रखी जा रही है, रीज़न बीइंग कि बहुत सारी चीज़ें आपको ऑलरेडी पता हैं, यहाँ पर ब्रश अप करने की ज़रूरत है और जो आपको नहीं याद है उसको याद कराने की ज़रूरत है। आपके एग्जाम से पहले ये पूरी बुक कब फिनिश हो जाएगी। अब आप लोगों का मुझे बस सहयोग चाहिए कि जैसे जैसे आप लोगों का एंगेजमेंट टाइम बढ़ता जाएगा, अगर आप लोग सिर्फ क्लिक करके छोड़ के और आगे बढ़ के दूसरा वीडियो देखेंगे तो वो पर्पस यहाँ पर फेल हो जाएगा मेरा पढ़ाने का और आपका पढ़ने का। सो आपको करना ये है, आप इस चैनल पर आए हैं, आप किसी और चैनल पर गए हैं, जहाँ कहीं गए हैं, अगर आपको सर्च करके देखना शुरू करते हैं दैट मीन्स कि आपको वो चैनल जो है वो पसंद है, उनका तरीका पसंद है, उनसे पढ़ना अच्छा लगता है, तो एटलीस्ट वीडियो कंप्लीट देखा करिए। अदरवाइज आप सिर्फ एक वीडियो से दूसरे वीडियो पे स्किप करते रहेंगे, जो बेसिक पर्पस है पढ़ने का वो यहाँ पर पूरा नहीं हो पाएगा। सो यहाँ पर मैं आपको सिर्फ इतना बोलना चाहूँगा कि ये जो आप वीडियो देखें, इस वीडियो को कंप्लीट देखिएगा। अगर आप लोगों का एंगेजमेंट ज़्यादा रहता है, अच्छा एंगेजमेंट आता है, तो नेक्स्ट वीडियो उससे ज़्यादा लेंथ का बनाएंगे। और मैं आपको एक वीडियो के अंदर तकरीबन तकरीबन चार घंटे का वीडियो भी मैं एक बार में बना सकता हूँ, ठीक है, बट वो तभी होगा जब आप लोगों का यहाँ से सहयोग मिलना शुरू का होगा, ठीक है। सो अभी जो है इस वाले वीडियो में आपको करना सिर्फ इतना है कि जो भी आपको पढ़ाया जाए उस पढ़ाए हुए को आप अच्छे से समझिए, उसको फॉलो करिए और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। अगर आपको मेरा पढ़ाया हुआ समझ में ना आए तो आप चैनल को तुरंत अनसब्सक्राइब करिए। मैं बिल्कुल नहीं कहूँगा कि आपसे सब्सक्राइब करिए और बने रहिए। व्यूज़ के लिए मैं यहाँ पर बिल्कुल कोशिश नहीं कर रहा हूँ। मेरी कोशिश ये है कि इस बुक के थ्रू आप जो ज्योग्राफी है इससे रिलेटेड प्रीवियस ईयर के सारे क्वेश्चंस आप कवर अप कर पाएँ, क्योंकि अभी जो आपका एग्जाम है उत्तर प्रदेश पीसीएस का वो कहीं ज़्यादा इंपॉर्टेंट है और आपके समय की कीमत मैं बहुत अच्छे से समझता हूँ और मैं बिल्कुल नहीं चाहता कि आप किसी भी, अ, ऐसे चैनल पर बने रहें जहाँ पर आप पसंद नहीं करते पढ़ना, ठीक है। तो आप वहाँ पर पढ़िए जहाँ आपको पसंद है। अगर आपको यहाँ पर पसंद है तो आप पूरा वीडियो देखिए, तभी कोई औचित्य है, अदरवाइज क्या मतलब है, आप क्यों अपना टाइम वेस्ट कर रहे हैं, ठीक है। चलिए स्टार्ट करते हैं आज के अपने इस, अ, वीडियो से। अब यहाँ पर जो हमारा चैप्टर रहेगा उस चैप्टर में हम बात करेंगे भौतिक विभाजन की, यानी कि भारत के जो प्राकृतिक प्रदेश है, ये पहला टॉपिक है इसमें भौतिक विभाजन में, यहाँ से स्टार्ट करेंगे, ठीक है। तो यहाँ पर हमारी कोशिश ये रहेगी कि पहले हम थ्योरी पार्ट देखें, उसके साथ में हम यहाँ पर क्वेश्चन आंसर को देखते हुए चलें। अच्छा, यहाँ पर आगे बढ़ें इससे पहले एक इंपॉर्टेंट न्यूज़ है आप लोगों के लिए। अगर आप लोग चौदह मई का जो आपका पेपर है उत्तर प्रदेश पीसीएस का, इसके लिए आप लोग ghatna chakra के अलावा कुछ पढ़ना चाहते हैं, कुछ ऐसा पढ़ना चाहते हैं कि एग्जामिनेशन में आप सक्सेस, अ, पा पाएँ, इसके लिए अगर आप करंट अफेयर्स चाहें तो आप हमारा जो ढाई हज़ार, अ, क्वेश्चंस का पीडीएफ है इसको आप परचेस कर सकते हैं। इसके साथ में आपको दो हज़ार क्वेश्चंस का एक descriptive, अ, मतलब पैटर्न पर एमसीक्यू दिए जाएंगे। इन एमसीक्यू का फ़ायदा ये है कि ये बेसिक एनसीईआरटी और करंट अफेयर्स को इंक्लूड करके बनाए गए हैं। घटना चक्र में आपको सिर्फ प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस देखने को मिलेंगे, बट जो हमारा ये 2000 क्वेश्चंस का पीडीएफ है इसमें आपको करंट अफेयर्स से रिलेटेड जो स्टैटिक पोर्शन है वो देखने को मिलेगा और वो आपको कहीं भी और देखने को नहीं मिलेगा, इस चीज़ का यकीन मानिए। इन दोनों पीडीएफ की अगर हम बात करें तो आपको अगर ये वाला पीडीएफ चाहिए करंट अफेयर्स का, अभी इसका वैसे तो प्राइस सेवन फिफ्टी रुपीज़ है, बट अगर आप पाँच तारीख से पहले लेंगे तब आपको ये पाँच सौ रुपये का मिलेगा, पाँच तारीख से पहले एनरोल कराने पे। अब अगर आप ये 2000 क्वेश्चंस का जो एमसीक्यू वाला हमारा पार्ट है इसके लिए आपको साढ़े बारह सौ रुपये का पेमेंट करना पड़ेगा। जब आप ये पीडीएफ देखेंगे then you will get to know कि कितना ज़्यादा इंपॉर्टेंट तो क्या कुछ आप यहाँ पर मिस कर रहे थे। ठीक है, चलिए अब स्टार्ट करते हैं आज के अपने इस सेशन से। सबसे पहले यहाँ पर हम बात किसकी करते हैं, पराचुंबकत्व या फिर पैलियो मैग्नेटिज्म की। अब ये आपसे पूछा जा सकता है कि ये क्या है एग्जैक्टली। तो ये विज्ञान की वो शाखा है जिसमें चट्टानों, अवसादों के निर्माण के समय संरक्षित गुणों का अध्ययन किया जाता है। विज्ञान की यह शाखा प्राचीन भूवैज्ञानिक घटनाओं के अध्ययन में सहायक होती है। पृथ्वी के चुंबकीय क्षेत्र का अध्ययन भी पराचुंबकत्व के माध्यम से किया जाता है। अच्छा, जो मैंने अभी आपको पीडीएफ बताया उस पीडीएफ को लेने के लिए आपको सिंपली 9027281376 इस नंबर पर कॉल करना है, व्हाट्सएप करना है या फिर टेलीग्राम कर सकते हैं, या फिर 6395649901 इस नंबर पर भी आप कॉल, व्हाट्सएप या फिर टेलीग्राम के माध्यम से मुझसे बात कर सकते हैं। आगे बढ़ते हैं, एल्फ्रेड वेगनर की बात करते हैं। तो इन्होंने महाद्वीपीय विस्थापन सिद्धांत को प्रमाणित करने के लिए भी पर, पराचुंबकीय अध्ययन को आधार बनाया था। आगे हम बात करें महाद्वीपीय विस्थापन सिद्धांत, इसके अनुसार क्या है कि भारतीय स्थलपिंड, ये था गोंडवाना का, गोंडवाना भूभाग के विशाल क्षेत्र में भारत, ऑस्ट्रेलिया, अफ्रीका, दक्षिण अमेरिका और अंटार्कटिका के क्षेत्र शामिल थे गोंडवाना में। ठीक है, तो आपसे ये चीज़ पूछी जा सकती है कि पहले जब गोंडवाना और पेंजिया था तो गोंडवाना के अंदर क्या कुछ शामिल था। ठीक है, ये आपसे पूछा जा सकता है, तो ये आपको यहाँ पर याद रखना है। मध्यवर्ती मध्यजीवी कल्प में संवहनीय धाराओं यानी कि कन्वेंशनल करंट द्वारा गोंडवाना को अनेक टुकड़ों में विभाजित कर दिया गया था। इस विभाजन के फलस्वरूप भारतीय प्लेट गोंडवाना भूमि से अलग होने के बाद जो है वो उत्तर दिशा की ओर विस्थापित होने लगी। आज की डेट में भी इंडिया जो है वो उत्तर की तरफ सरकता जा रहा है, जिसकी वजह से हिमालय की हाइट बढ़ रही है। और जो आप देखते हैं ना अर्थक्वेक धीरे धीरे महसूस होता है, अर्थक्वेक आना शुरू होता है, तो उसका रीज़न भी यही है कि जैसे जैसे इंडिया की प्लेट जो है वो यूरेशियन प्लेट से टकरा रही है, उसकी वजह से क्या होता है, अर्थक्वेक की सिचुएशन बनती है। सो, उत्तर दिशा की ओर विस्थापन के परिणामस्वरूप जो भारतीय प्लेट है वो अपने से अधिक विशाल प्लेट यूरेशियन प्लेट के से टकरा रही है। इस टकराव के कारण इन दोनों प्लेटों भारतीय और यूरेशियन के बीच जो है टेथिस सागर यानी कि टेथिस सी, इसके अवसादी चट्टान वलित होकर यानी कि फोल्ड होकर हिमालय और वेस्ट एशिया की जो पर्वतीय श्रृंखला है उसके रूप में विकसित हो गए। हिमालय की जो पूरी पर्वत श्रृंखला है वो एक युवा स्थलाकृति को दर्शाती है, यानी कि एकदम यंग माउंटेन्स है ये। इसमें ऊँचे शिखर, गहरी घाटियाँ, तेज बहने वाली नदियाँ हैं। हिमालय के तराई क्षेत्र में पाताल तोड़ कुएँ भी पाए जाते हैं, यानी कि आर्टिसंस वॉल जो है वो भी पाए जाते हैं, जो ज़मीन से सीधे सीधे पानी, गर्म पानी जो है ऊपर उठ के आता है। सो आगे इसमें हम देखें कि टेथिस सागर जो है वो हिमालय के रूप में ऊपर उठने तथा प्रायद्वीपीय पठार के उत्तरी किनारों के नीचे धंसने के कारण एक वृहद द्रोणी यानी कि बेसिन का निर्माण हुआ है। उसकी वजह से समय के साथ साथ यह बेसिन उत्तर के पहाड़ों और प्रायद्वीपीय पठारों से बहने वाली नदियों के अवसाद जो उसके अंदर डिपॉजिट होते हैं उससे धीरे धीरे बढ़ गया है और इस प्रकार जलोढ़ निक्षेपों यानी कि जो एलुवियल आपका डिपॉजिट्स हैं इससे निर्मित एक विस्तृत समतल भूभाग जो कि भारत के उत्तरी मैदान के रूप में भूगर्भीय रूप से प्रायद्वीपीय पठार पृथ्वी की सतह का प्राचीनतम भाग है। प्रायद्वीपीय भाग भारत का सर्वाधिक स्थिर भाग है। प्रायद्वीपीय पठार आग्नेय तथा रूपांतरित शैलों वाली कम ऊँची पहाड़ियों एवं चौड़ी घाटियों से बना है। मेघालय पठार प्रायद्वीपीय पठार का आउटलेयर है। यह एक समतल भूमि है जो भ्रंशन यानी कि फॉल्ट के कारण भारतीय प्रायद्वीप से मालदा गैप द्वारा पृथक हो गया है। भारत के पश्चिमी तट का निर्माण भूमि के उत्थान और निर्गमन के कारण हुआ है। ये सारी देखिए पॉइंट याद। आगे हम बात करें तो भारत की भूमि बहुत अधिक भौतिक भिन्नताओं को दर्शाती है, इसलिए भारत को चार प्राकृतिक प्रदेशों में विभाजित किया गया है। यह है आपका उत्तर का पर्वतीय क्षेत्र, विशाल मैदान, प्रायद्वीपीय पठार और तट एवं द्वीप। इसके अतिरिक्त भारत को शैल स्तरक्रम, उच्चावच और विवर्तनिक प्रक्रमों के आधार पर तीन प्रमुख और छह उपभौतिक भू आकृतिक प्रदेशों में बांटा गया है। अब यहाँ पर ये पूरा एक डायग्राम के रूप में दिखाया गया है कि कौन-कौन सा क्षेत्र क्या-क्या है, ठीक है। सो इसको यहाँ पर हम स्किप करते हैं, आगे बढ़ते हैं और देखते हैं क्या कुछ यहाँ पर और दिया हुआ है। देखिए नोट्स पढ़ना काफ़ी ज़रूरी है क्योंकि यहीं से आपको धीरे धीरे क्वेश्चन आंसर देखेंगे, काफ़ी क्वेश्चन आंसर आपके यहीं से सीधे सीधे सॉल्व हो जाएंगे। धारवाड़ क्रम की चट्टानों का निर्माण आर्कियन क्रम की चट्टानों के रूपांतरण अथवा भ्रंशन से हुआ है। ये शिलाएं अत्यधिक धात्विक हैं। धारवाड़ की कैसी हैं? बहुत ज़्यादा मेटेलिक हैं, जिनमें सोना, लोहा, मैंगनीज, अम्बरक, कोबाल्ट, क्रोमियम, तांबा, टंगस्टन, सीसा आदि खनिज प्राप्त होते हैं। कुडप्पा क्रम की चट्टानों की बात करें तो इनका निर्माण धारवाड़ क्रम की चट्टानों के बाद हुआ है। ये क्रम आपको एज इट इज़ याद रखना होगा, आगे क्वेश्चन आप देखेंगे तो आपको समझ में आएगा। विंध्यान क्रम की चट्टानों का निर्माण कुडप्पा क्रम की चट्टानों के बाद हुआ है। इसमें चूने का पत्थर, बलुआ पत्थर, चीनी मिट्टी, वर्ण मिट्टी ये सब प्राप्त होती है। विंध्यान क्रम की चट्टानों में के काफ़ी समय बाद जो है गोंडवाना क्रम की चट्टानों का निर्माण हुआ है।
आगे हम बात करें तो भारत का अधिकांश कोयला गोंडवाना क्षेत्र से ही प्राप्त होता है। इस क्षेत्र का कोयला जो है वो उच्च श्रेणी का होता है। यहाँ सर्वाधिक बिटुमिनस कोयले की प्राप्ति होती है, जिसमें सल्फर की मात्रा न्यूनतम होती है। किसमें? बिटुमिनस कोयले में। चलिए अब यहाँ पर हमारे क्वेश्चन आंसर शुरू हो गए हैं। पहला क्वेश्चन है जिसमें आपसे पूछा गया है कि भारत से उपबंध पुराचुंबकीय परिणामों के संकेत मिलते हैं, जो कि भूतकाल में भारतीय स्थल पिंड जो है वो सरका है, किधर की ओर सरका है? तो उत्तर की ओर सरका है, यानी कि ऑप्शन ए जो होगा वो यहाँ पर हमारा सही आंसर होगा। अब यहाँ पर ये इसका एक बार थ्योरी पार्ट भी देख ही लेते हैं। महाद्वीपीय विस्थापन सिद्धांत के अनुसार भारतीय स्थलपिंड गोंडवाना का भाग है, जो अभी हमने बात करी थी। गोंडवाना में South America, Africa, Antarctica, Australia और भारत एक ही पिंड से जुड़े हुए थे। मध्यवर्ती और मध्यजीवी मध्यजीवी कल्प में गोंडवाना लैंड के विशाल भूखंड का विखंडन हुआ, मतलब वो टूटा, जिसमें भारतीय स्थल पिंड जो है वो उत्तर की ओर विस्थापित हुआ। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। अगले क्वेश्चन में यहाँ पर आपसे पूछा गया है कि भारतीय उपमहाद्वीप मूलतः एक विशाल भूखंड का भाग था जिसे कहते हैं। तो अभी हमने देखा कि गोंडवाना लैंड उसको बोला जाता था, ठीक है। अगले क्वेश्चन पे चल की तरफ चलते हैं। यहाँ पर आपसे पूछा गया है कि भारत कितने प्राकृतिक प्रदेशों में विभाजित है। तो अभी हमने देखा था कि चार प्राकृतिक प्रदेशों में भारत को डिवाइड किया गया है। अब ये चार प्रदेश कौन-कौन से हैं? एक है आपका उत्तर का पर्वतीय क्षेत्र, एक है विशाल मैदान, एक है आपका प्रायद्वीपीय पठार और तट एवं द्वीप, ये चौथा उसका पार्ट रहे हैं। इसके बाद अगले क्वेश्चन की बात करें, यहाँ आपसे पूछा गया है कि उत्तराखंड के किस भाग में पाताल तोड़ कुएं पाए जाते हैं। अब ये भाबर में पाए जाते हैं, तराई में, शिवालिक पहाड़ियों में या फिर उपर्युक्त में से कोई नहीं। तो इसका जो सही आंसर आएगा वो क्या आएगा आपका, तराई क्षेत्र में उत्तराखंड के, वहाँ पर पाए जाते हैं आपके पाताल तोड़ कुएं। अब देखिए पाताल तोड़ कुएं का मतलब क्या था, जो मैंने आपको स्टार्टिंग में बताया भी था। पाताल तोड़ कुएं जो है प्राकृतिक जल स्रोत होते हैं जो धरातल से स्वतः ऊपर प्रकट होते हैं और सतह पर जल निकलता रहता है। परंतु जल स्रोत और पाताल तोड़ कुएं में एक डिफरेंस होता है। अगर हम बात कर रहे हैं जल स्रोत की तो उसमें जल जो है वो स्वतः ऊपर आ जाता है, परंतु दूसरे में यानी कि पाताल तोड़ कुएं में मनुष्य को धरातलीय सतह पर पहले कुआँ खोदना पड़ता है और बाद में जल जो है वो स्वतः उसमें से निकलता रहता है। पाताल तोड़ कुएं भारत के तराई क्षेत्र में पाए जाते हैं। इसके बाद अगले क्वेश्चन की बात करते हैं। यहाँ पर आपसे पूछा गया है कि भारत में भू आकारों की रचना के संबंध में निम्नलिखित कथनों का आप में से पर आप मनन कीजिए, उन पर विचार कीजिए। पहला है संरचनात्मक दृष्टि से मेघालय पठार दक्कन पठार का ही एक विस्तारित भाग है, आउटलेयर है, सही बात है। दूसरा है कश्मीर घाटी की रचना जो है एक समभिन्नति से हुई है, ये वाली बात जो है कि समभिन्नति से हुई है, ये वाली बात भी यहाँ पर सही है। इसके बाद तीसरा पार्ट भाग है इसमें कि जो आपका गंगा का मैदान है इसकी रचना एक अग्र जो गर्त है उसमें हुई है। This is also correct. इसके बाद हिमालय की उत्पत्ति भारतीय प्लेट, यूरोपीय प्लेट और चीनी प्लेट के त्रिकोणीय अभिसरण यानी कि कन्वर्जेंस के फलस्वरूप हुई है। तो ये चीज़ यहाँ पर गलत है, क्योंकि ये जो है जो हुई है ये सिर्फ भारतीय और यूरेशियन प्लेट के टकराने से हुई है, ठीक है। तो ऑप्शन ए हमारा यहाँ पर सही होगा। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। सो, अगले क्वेश्चन में यहाँ आपसे पूछा गया है कि कौन सा स्टेटमेंट है जो कि इनकरेक्ट है। पहला है भौमिकीय दृष्टि से प्रायद्वीपीय क्षेत्र भारत का सबसे प्राचीन भाग है। दूसरा है हिमालय विश्व में सबसे प्राचीन यानी कि फोल्डेड जो माउंटेन्स हैं उसमें सबसे पहला है, उसको प्रदर्शित करता है। भारत के पश्चिमी समुद्री तट का निर्माण जो है वो नदियों के जमाव से, जमाव की क्रिया से हुआ है, ठीक है। इसके बाद है भारत में गोंडवाना शिलाओं में कोयले का बृहत्तम भंडार है। तो ऑप्शन डी तो यहाँ पर सही है। जबकि हम बात करें कि भौमिकीय दृष्टि से प्रायद्वीपीय क्षेत्र जो भारत का सबसे प्राचीन भाग है, ये भी सही बात है। हिमालय विश्व में सबसे नवीन यानी कि नवीन वलित यानी कि जो एकदम अभी यंग फोल्डेड माउंटेन्स हैं उसको प्रदर्शित करता है, ये वाली बात भी सही है। बट अगर हम बात करें कि भारत के पश्चिमी समुद्री तट का निर्माण नदियों के जमाव की क्रिया से हुआ है, ये यहाँ पर इनकरेक्ट है और हमें स्टेटमेंट जो इनकरेक्ट था वही चूज़ करना था। तो यहाँ पर इसका थ्योरी पार्ट भी देख ले रहे हैं। अगर हम बात करें भारत के पश्चिमी समुद्री तट की, तो उसका निर्माण जो है वो नदियों की जमाव की प्रक्रिया द्वारा नहीं हुआ है, बल्कि भूमि के उत्थान और निर्गमन के कारण हुआ है। भारत में कोयले का विशालतम भंडार कहाँ पर है? गोंडवाना शैलों में ही पाया जाता है, इसको भी हम देख भी चुके हैं। हिमालय जो है विश्व में सबसे नवीन पर्वतों में से यानी कि फोल्ड माउंटेन्स में से एक है। इसके बाद अगले क्वेश्चन की बात करें, यहाँ पर आपको सूची एक और सूची दो ये दे रखा है और कूट की सहायता से आपको इसको यहाँ पर मैच कराना है, ठीक है। तो सबसे पहले यहाँ पर अगर हम बात करें तो जब हम डेक्कन ट्रैप की बात करेंगे तो डेक्कन ट्रैप का मिलान किससे होगा आपका? क्रिटेशियस आदि नूतन से, ठीक है। वहीं पश्चिमी घाट की बात करें तो ये उत्तर नूतन से। इसके बाद अगर हम अरावली की बात करें तो सबको ही पता है कि भैया ये प्री कैम्ब्रियन इरा की वो है, पहाड़ी है, ठीक है, श्रृंखला है पूरी। नर्मदा और ताप्ती की बात करें तो ये आपका अत्यंत न्यूतन है यानी कि एकदम यंग है। तो आंसर हमारा क्या होगा कि A three, B one, C two और डी फाइव, ये हमारा आंसर होगा, यानी कि ऑप्शन बी जो होगा वो यहाँ पर सही होगा। इसके बाद अगले क्वेश्चन की बात करें, यहाँ पर आपसे पूछा गया है कि केरल का कुट्टानाड ये किस लिए प्रसिद्ध है। सो ये जो केरल का कुट्टानाड या फिर कुट्टानाडु है ये आपका भारत का न्यूनतम ऊंचाई वाला क्षेत्र है, ठीक है, ये इसके लिए प्रसिद्ध है। सो इसकी बात करें यहाँ पर कि केरल का जो कुट्टानाड है ये भारत का न्यूनतम ऊंचाई वाला क्षेत्र है, समुद्र तल से नीचे अपनी खेती के तरीकों के लिए प्रसिद्ध है। इसे केरल का धान का कटोरा भी कहा जाता है। कुट्टानाड सतत कृषि और मत्स्य पालन के लिए भी जाना जाता है। एफ ए ओ द्वारा कुट्टानाड की खेती के तरीकों को वैश्विक महत्वपूर्ण कृषि विरासत प्रणाली यानी कि G I A घोषित किया गया है। अगले क्वेश्चन की तरफ मूव ऑन करते हैं। अगले क्वेश्चन में यहाँ पर आपसे पूछा गया है कि निम्नलिखित में से कौन सा मरुस्थल है। अब ये सिंधु क्षेत्र है, गंगा क्षेत्र है, असम क्षेत्र है या फिर मध्य भारत क्षेत्र है। तो यहाँ पर आपको बताना है कि कौन सा है जो कि एक मरुस्थल है। तो ऑब्वियस सी बात है यहाँ पर सही आंसर क्या आएगा आपका, सिंधु क्षेत्र, यानी कि ऑप्शन ए जो होगा वो सही होगा। इसके बाद अगले क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। अगला क्वेश्चन यहाँ पर है जिसमें आपसे पूछा गया है कि निम्नलिखित में से कौन सा जिला जो है वो धारवाड़ भूस्तरीय रचना वाला नहीं है। अब देखिए ये बीपीएससी का क्वेश्चन है और बिहार के ही ये सारे लोकेशंस हैं, तो मुझे नहीं लगता उत्तर प्रदेश पीसीएस के लिए इसको पढ़ने की बिल्कुल भी ज़रूरत है। इसके बाद अगले क्वेश्चन की बात करें, ये यूपीपीसीएस 2016 का क्वेश्चन है कि निम्नलिखित में से कौन सी चट्टान प्रणाली भारत में नवीनतम है। अब ये विंध्यान है, कुडप्पा है, धारवाड़ है या फिर ये गोंडवाना है। तो अभी हमने देखा था कि गोंडवाना क्रम की चट्टानें जो हैं ये सबसे नई हैं, ठीक है। ऑप्शन क्या होगा आपका, डी जो होगा वो यहाँ पर सही होगा। इसके बाद अगले क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। सो, इसके बाद क्वेश्चन नहीं है, इसके बाद अगला टॉपिक आ जाएगा जिसमें हम उत्तर का जो पर्वतीय प्रदेश है उसकी बात करेंगे। अब देखिए यहाँ पर इसको एक बार चलिए देख लेते हैं इसकी थ्योरी भी। धारवाड़ क्रम की चट्टानों की बात करें तो इनका निर्माण आर्कियन क्रम की चट्टानों के रूपांतरण और भ्रंशन से हुआ था, यानी कि सबसे पहले आर्कियन क्रम की चट्टानें, उसके बाद धारवाड़ क्रम की चट्टानें, ठीक है। अब ये जो धारवाड़ क्रम की चट्टानें, इसको भी हमने पहले पढ़ा भी है, अत्यधिक धात्विक है, इसके अंदर सोना चांदी सॉरी सोना लोहा मैग्नीज अम्रक कोबाल्ट क्रोमियम तांबा टंगस्टन शीशा, ये सारे खनिज जो है वो प्राप्त होते हैं। इसके बाद कुडप्पा क्रम की चट्टानों की बात करें तो इनका निर्माण धारवाड़ के बाद हुआ है, यानी कि सबसे पहले आर्कियन, आर्कियन के बाद धारवाड़, उसके बाद कुडप्पा, ठीक है। विंध्यान क्रम की चट्टानों का निर्माण जो है वो कुडप्पा क्रम की चट्टानों के बाद हुआ है, यानी कि इसके बाद अगली कौन सी आ जाएगी आपकी विंध्यान क्रम की चट्टानें। तो सीक्वेंस क्या बनेगा, आर्कियन, धारवाड़, कुडप्पा और विंध्यान। इसमें जो है चूने का पत्थर, बलुआ बलुआ पत्थर, चीनी मिट्टी और ये सब। अब विंध्यान क्रम की चट्टानों के काफ़ी समय बाद जो है वो गोंडवाना क्रम की चट्टानों का निर्माण हुआ है। तो ये क्रम आपको एज इट इज़ याद रखना है कि सबसे पहले आर्कियन, फिर धारवाड़, फिर कुडप्पा, फिर विंध्यान और फिर गोंडवाना, ठीक है। सो इसके साथ ये जो क्वेश्चन हमारा यहाँ पर ख़त्म होता है, इसके साथ ही ये चैप मतलब चैप्टर का पहला जो पार्ट है वो फिनिश हो गया है। नेक्स्ट में हम बात करेंगे कि उत्तर का जो पर्वतीय क्षेत्र है, पर्वतीय प्रदेश है, उससे रिलेटेड क्या कुछ थ्योरी पार्ट है और कौन-कौन से क्वेश्चंस अब तक पूछे गए हैं इससे रिलेटेड, उन सबको देखेंगे, ठीक है। सो आप लोग यहाँ पर मेरे साथ बने रहे और चैनल को आप लोग लगातार सहयोग दे रहे हैं, इसके लिए थैंक यू सो मच. और फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Till then thank you so much. अपना ख्याल रखिए और पढ़ते रहिए। प्रीवियस जितने वीडियोज़ हैं उनको ज़रूर देखिए। Bye bye.